हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड आदाब। अगर आप में से किन्हीं को ये उलझन है यार कि हमको अपने क्लाइंट को कौन से paper type में प्रिंट देना चाहिए, कौन सा paper type सबसे बढ़िया होता है, या आप ये जानना चाहते हैं कि मैं अपने क्लाइंट्स को किस तरीके के पेपर में प्रिंट करना चाहता हूं, तो ये वीडियो पूरा देखना मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों बिना लेट किए एक सिंपल से टॉपिक पे आते हैं कि आपके पास भी डेफिनेटली इस तरीके के एल्बम्स होंगे। तो दोस्तों डेफिनेटली आप में से बहुत सारे लोग होंगे जिनके पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डेमोज एल्बम होंगे। मेरे पास भी बहुत सारे डेमो एल्बम हैं जिसमें से ये एक है, और ये कहाँ का है ये मुझे अभी एग्जैक्टली नहीं मालूम, क्योंकि मैं मैंने ये फ़ोटो फ़ोटो फेयर जो होता है, जैसे दिल्ली या मुंबई में जो फ़ोटो फेयर्स होते हैं, वहाँ से एक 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 किसी स्टॉल से लिया था। सो मुझे एग्जैक्टली नहीं मालूम है कि ये किस ब्रांड का है, बट ये ठीक ठाक एल्बम है। मतलब इसमें से मैं अपने कस्टमर्स को अलग अलग paper type दिखा सकता हूँ। तो डेफिनेटली आपके पास भी इस तरीके के या इस तरीके के कोई भी अलग अलग डेमोज होंगे जिनको दिखा करके या जिनके पेपर्स को दिखा करके आप उनको बोलते होंगे कि सर अगर आप ये एनटीआर में प्रिंट कराएंगे तो ये इसका चार्जेस इतना पड़ने वाला है, या अगर आप सिल्वर मेटेलिक में करवाएंगे या गोल्ड मेटेलिक में करवाएंगे, आप इम्बोज करवाएंगे, तो ये सारी चीज़ों के बारे में मैं आज आपसे बात करने वाला हूँ। तो एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना चाहिए कि आपका जो बेस टाइप है, यानी कि जब आप एल्बम designing करते हैं तो उसमें आ, जैसे बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि आप इसको एनटीआर में प्रिंट करा लें, या बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि आप इसे मैट में प्रिंट करा लें, मैं तो मैट ही देता हूँ। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मैं मेटेलिक ही देता हूँ। आ, मैं आपको ये बोलूँगा कि आप क्लाइंट को paper type दिखाएं और आप बोलें कि भाई हमारे पास जो पे, हम paper type के हिसाब से पेमेंट नहीं लेते हैं। जैसे मैं अपनी बात बोलूँ तो मैं बहुत कम ही ऐसा होता है जब paper type के हिसाब से पेमेंट लेता हूँ। यानी अगर मैं मुझे एनटीआर देना है तो मैं अलग चार्जेस लूँगा, अगर मुझे सिल्वर मेटेलिक देना है तो मैं अलग चार्जेस लूँगा। मैं मोस्टली ऐसा नहीं करता हूँ, क्योंकि मैं उनको बोलता हूँ कि भैया मैं अपनी फ़ोटोग्राफी का चार्जेस ले रहा हूँ और आप कोई भी पेपर लेंगे, अगर आपको paper type के हिसाब से पैसे चाहिए तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सभी पेपर का जो टाइप है बस थोड़ा डिफरेंट अलग अलग है, तो मतलब थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट चीज़ है। बट मैं कोशिश ये करता हूँ कि ऑलमोस्ट मैं एक प्राइस सेगमेंट रखूँ। इम्बोज वगैरह का प्राइस मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेता हूँ, बट मैं कभी भी क्लाइंट को ये नहीं बोलता कि मैं आपको इम्बोज पेपर का चार्जेस इतना लूँगा या ये सारी चीज़ें लूँगा। सो, आप चाहें तो ये टेक्निक अपना सकते हैं। तो मेरे हिसाब से तीन ऐसे best paper type हैं जो कि ऑलमोस्ट कई बार बहुत अच्छे से चलते हैं। और एक चीज़ मैं आप, आपको ये भी बता दूं कि हर हर जो शादी होती है उसमें अगर आप एनटीआर शीट देंगे तो हर शादी का जो लुक है वो अच्छा नहीं दिखेगा, या अगर हर वेडिंग में अगर आप सिर्फ सिल्वर मेटेलिक या गोल्डन मेटेलिक देते हैं तो भी अच्छा नहीं दिखाई देगा।
यानी मैं आपको ये चीज़ बोलना चाह रहा हूँ कि आप क्लाइंट से पेपर टाइप के हिसाब से ना बात करते हुए आप डिसाइड करें कि आप जो फोटोग्राफी आपकी है उसमें टोन्स कैसे हैं। अगर उसमें मोस्टली गोल्डन गोल्डन जैसे टोन्स हैं तो आप गोल्ड मेटेलिक देंगे तो वो बहुत खिल करके आएगा। अगर आप जब शूट कर रहे हैं और आपके फ़ोटो जब एडिट हो रहे हैं तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्नामेंट्स हैं तो आप बीच बीच में ज़रूर इम्बोज पेपर ज़रूर डालें। तो जहाँ पे ऑर्नामेंट्स होंगे, जहाँ पे ज्वेलरीज होंगी, वो काफ़ी कमाल की दिखाई देंगी। और आप एक इम्बोज के बदले आप कम से कम पाँच या पाँच या छः जो डीएम आप देते हैं उसमें इम्बोज पेपर्स आप डालें तो आपको बहुत मज़ा आएगा। तो ये सारी चीज़ें जो आपको बहुत अच्छे से समझनी चाहिए। अब आपको एक चीज़ और समझना है कि देखिए, मैं तीन पेपर्स आपको ज़्यादातर रिकमेंड करूँगा। एक होता है एन टी आर शीट जो कि बहुत ज़्यादा कॉमन वे पे चलता है, एंड सेकंड जो होता है उसको हम बोलते हैं, जो हम ज़्यादातर देते हैं। तो मैं अपने क्लाइंट्स को ज़्यादातर लस्टर मेटेलिक देने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि लस्टर मेटेलिक जो पेपर होता है वो काफ़ी अच्छा दिखाई देता है। उसके अलावा पर्ल मेटेलिक भी बहुत अच्छा दिखाई देता है। और मैं कोशिश करता हूँ कि मैं एन टी आर पेपर कम दूँ, क्योंकि एन टी आर पेपर अगर मैं बात करूँ, अगर मेरे गांव में सौ फोटोग्राफर होंगे तो मैक्सिमम फोटोग्राफर्स अपने क्लाइंट को एन टी आर देने की कोशिश करते हैं। तो कुछ कुछ पेपर्स हैं जैसे कि वेलवेट पेपर बहुत अच्छा लगता है, बट वेलवेट में थोड़ा सा बाद में इशू आता है, सब ऐसा बोलते हैं, मैंने देखा नहीं है। आ, तो मैं अगर अपने बारे में बात करूं तो मैं सिल्वर मेटेलिक, गोल्ड मेटेलिक या ज़्यादातर लस्टर मेटेलिक, थोड़े और अच्छे प्रीमियम क्लाइंट्स हैं जिनको बहुत ज़्यादा ताम-झाम चमक धमक नहीं चाहिए तो लेदर टाइप भी होता है, लेदर टाइप में भी हम प्रिंट करा के देते हैं। तो ये जो पेपर्स हैं वो काफ़ी प्रीमियम लुक आपको देते हैं और काफ़ी मज़ा आता है। तो इससे रिलेटेड आप जब भी डेमो रखें, यहाँ पे मेरे पास लेदर वाला इसमें ऑप्शन नहीं दिया हुआ है तो वो किसी दूसरे डेमो में है, तो आप बहुत सारे डेमोज रखें। लेकिन हाँ, आप डेमो के साथ साथ रियल वेडिंग के जो हैं उनके भी दस पंद्रह शीट के एल्बम आप अपने ओरिजिनल डेमोज ज़रूर रखें, ताकि आप जब आपको पेपर सेलेक्ट करवाना हो तो आप डेमो से करवा लें, और जब आपको एग्जैक्ट अलग अलग वेडिंग दिखाना है तो दो तीन चार वेडिंग के आप पहले से प्रिंट करा के रख लें। ज़्यादा नहीं, तीस तीस शीट नहीं, आप दस दस शीट के, पंद्रह पंद्रह शीट के रख लें अलग अलग wedding album के डेमोज अपने जो खुद के खींचे हुए हैं, और उनको अगर आप दिखाएं कि देखिए ये सिल्वर मेटेलिक में ये पूरा एल्बम बना हुआ है या फिर ये लेदर टाइप में बना हुआ है, तो क्लाइंट को बहुत जल्दी और बहुत ईजी होता है समझने के लिए कि वो कौन से पेपर टाइप को चूज़ करे, एन टी आर चूज़ करे। अगर आपने डिसाइड कर लिया है कि आप चार टाइप के पेपर में प्रिंट कराएंगे और अपने क्लाइंट को देंगे, तो आप चारों टाइप के अलग अलग दस दस पंद्रह पंद्रह शीट के एक डेमो ज़रूर बना के रखें, और उससे आपको देख आप देखिएगा उससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है।
तो ये एक सिंपल सा मेथड था जो मैं यूज़ करता हूँ, सो मैंने सोचा कि आपको बता दूँ। अब रही बात कि आप में से बहुत सारे लोगों ने पूछा कि आपका जो ऑनलाइन एल्बम डिज़ाइनिंग का कोर्स है उसे हम किस तरीके से बाय कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने सारा डिटेल और सारा लिंक दिया है, आप लिंक पे क्लिक करेंगे आपको एक वीडियो आ जाएगी कि आप कैसे हमारे वेबसाइट में जाएंगे, कैसे उस वीडियो को बाय करेंगे, पेमेंट करने का ऑप्शन कैसा है, आपको उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें मिलेंगी, एंड जो भी क्वेश्चंस हैं आप हमने उनके सारे के अलग-अलग वीडियो बना के हिंदी में दे दिए हैं ताकि आपको कोई भी समस्या नहीं हो किसी भी वीडियो को परचेस करने के लिए या किसी भी वीडियो को ख़रीदने के लिए, या उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें हम आपको दे रहे हैं इसकी जानकारी के लिए। अगर आपको साइन अप करने में दिक्कत हो रही है तो साइन अप कैसे करना है, पासवर्ड चेंज कैसे करना है, ए टू जेड सारा इन्फॉर्मेशन हमने डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिए हैं आप उन पर क्लिक करके देख सकते हैं। सो, आज के इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। तो अगर आप भी एल्बम डिज़ाइनिंग करते हैं या एल्बम प्रिंट करवाते हैं या अगर आप एक फ़ोटोग्राफर हैं तो आपके लिए जानना जरूरी है कि आपको कौन-कौन से पेपर टाइप अच्छे हैं। तो मैंने आपको बताया कि तीन पेपर टाइप बहुत अच्छे हैं। एक है आ, सिल्वर या गोल्ड मेटेलिक, दूसरा है लस्टर और तीसरा पेपर है आपका एकदम प्रीमियम जो है पर्ल मेटेलिक, और, और उससे भी अच्छा अगर मैं बात करूं तो लेदर टाइप भी बहुत अच्छा है। या अगर आपके पास कोई ऐसा पेपर हो जो आपको बहुत अच्छा लगता हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो, दोस्तों आज के इस छोटे से वीडियो में इतना ही। आई होप आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना मत भूलिएगा। अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो। सो, आज के इस वीडियो में इतना ही। Raja Awasthi signing off.